हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम रविकांत है और Competitive World Knowledge में आपका स्वागत है। सो, आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ Politics का हमारा थर्ड चैप्टर पार्ट नंबर फर्स्ट है। सो, यहाँ पे इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा। सो सेकंड पार्ट उसमें हम इंडियन constitusion के बारे में देखेंगे। सो मेनली जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं इंडियन constitusion से ही आते हैं। सो पार्ट नंबर सेकंड में उसको डिटेल में देखेंगे और ये वाला यहाँ पे फर्स्ट पार्ट भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सो इसमें क्वेश्चन डायरेक्टली इसमें भी पूछे जाते हैं। सो चैप्टर का नाम है यहाँ पे constitutional design. सो कैसे डिज़ाइन किया गया था, सो इसके बारे में यहाँ पे देखेंगे। सो इस चैनल के ऊपर आपको ये सभी वीडियो देखने को मिलेंगी, इन सभी की यहाँ पे playlist आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सो फर्स्ट टॉपिक है हमारा यहाँ पे democratic constitution in South Africa. So Nelson Mandela, इनके ऊपर यहाँ पे मुकदमा चलाया गया था देशद्रोह के कारण। सो किनके द्वारा देशद्रोह का यहाँ पे मुकदमा चलाया गया था इनके खिलाफ? वाइट साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट, यहाँ पे जो गोरे लोग थे उनके द्वारा यहाँ पे मुकदमा चलाया गया था। अब ये मुकदमा चलाया क्यों गया था इनके बारे में भी पता होना चाहिए। सो जो नेल्सन मंडेला थे उन्होंने यहाँ पे प्रोटेस्ट किया था अंग्रेज लोगों के खिलाफ, क्योंकि यहाँ पे जो ब्लैक लोग थे, जो काले लोग थे, उनको यहाँ पे बहुत ही गलत भाव के साथ यहाँ पे देखा जाता था। क्या क्या कारण थे उनको हाँ आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। सो यहाँ पे प्रोटेस्ट करने की बिल्कुल मनाही थी जो काले लोग थे। सो इसलिए यहाँ पे इनको जेल में डाल दिया गया था। सो इनके साथ यहाँ पे सात अदर जो लीडर्स थे उनको भी यहाँ पे सज़ा दी गई थी और लाइफ इम्प्रिजनमेंट मतलब कि यहाँ पे उम्र कैद की सज़ा इनको सुनाई गई थी। 1964 इन्होंने विरोध करा था अपार्थाइड रिजाइम, जो अपार्थाइड सिस्टम था, जो काले लोगों के यहाँ पे अलग से एक सिस्टम बनाया गया था गोरे लोगों के द्वारा। सो, इन्होंने जो नेल्सन मंडेला थे अगले जो 28 ईयर्स से ये जेल में रहे थे। सो, जेल यहाँ पे क्या थी? ड्रेडेड प्रिजन। सो ये जो थी रॉबन आइलैंड में थी। सो, यहाँ पे देख लेते हैं नेल्सन मंडेला। सो ये थे यहाँ पे नेल्सन मंडेला। सो यहाँ पे जेल है, इस तरह की यहाँ पे जेल है रॉबन आइलैंड, जहाँ पे इनको रखा गया था 28 ईयर्स के लिए। क्लियर है। सो चलिए देखते हैं क्या क्या कारण रहे थे इनके पीछे। So struggle against apartheid. So यहाँ पे जो रंग भेद के खिलाफ इनके द्वारा जो संघर्ष किया गया था उसके बारे में यहाँ पे देखते हैं। So apartheid was the racial discrimination unique to South Africa. यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक थी, जो भेदभाव किया जाता था जाति जैसे जात पात को लेकर, जो काले लोग हैं उनके लिए अलग था, जो वाइट जो गोरे लोग हैं उनके लिए सब कुछ अलग होता था। सो, जो वाइट यूरोपियन थे इन्होंने इस सिस्टम को साउथ अफ्रीका के ऊपर यहाँ पे लागू किया था। जो अपार्थाइड सिस्टम था सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी में जो ट्रेडिंग कंपनीज थी यूरोप की, जैसे कि इंडिया में इन्होंने आके कब्जा किया था, वैसे इन्होंने साउथ अफ्रीका के ऊपर भी कब्जा किया था जो यूरोपियन कंपनीज थी, ईस्ट इंडिया कंपनी। सो इन्होंने यहाँ पे हथियार और यहाँ पे ताकत के बल पे यहाँ पे ऑक्यूपाई कर लिया था साउथ अफ्रीका को, जैसे इन्होंने इंडिया को किया था। सो 1947 में आज़ादी मिली थी। <coughs> सॉरी। सो यहाँ पे जो लार्ज नंबर ऑफ वाइट्स, जो गोरे लोग थे, वो साउथ अफ्रीका में आके सेटल हो गए थे और यहाँ के जो लोकल रूलर्स थे इनके द्वारा यहाँ पे शासन किया जाने लगा था। सो इन्होंने एक सिस्टम को इंट्रोड्यूस करा था जिसका नाम था सिस्टम ऑफ अपार्थाइड, मतलब कि जो काले लोग थे उनके लिए बनाया गया था ये। सो ऐसे में जो स्किन कलर लोग थे उनको डिवाइड करा जाता है, जो काले लोग थे उनको अलग देखा जाता था, जो गोरे लोग थे वो अलग यहाँ पे रहते थे। सो ऐसे इनको डिवाइड करा गया था। सो यहाँ पे जो नेटिव पीपल थे, नेटिव पीपल मतलब कि जो अफ्रीका के मूल निवासी जो वहीं पे रहते हैं, जो काले लोग थे, वो नेचुरली यहाँ पे ब्लैक थे कलर में, ठीक है, जो उनका रंग था वो काला था। सो, यहाँ पे जो नेटिव लोग थे यहाँ पे साउथ अफ्रीका के, उनकी जो जनसंख्या थी वो थ्री फोर्थ थी टोटल पॉपुलेशन। थ्री फोर्थ मतलब कि लेट्स सपोज कि अगर सौ लोग हैं साउथ अफ्रीका में, सो इनमें से सौ में से जो सेवेंटी फाइव हैं वो कौन से हैं यहाँ पे ब्लैक, और जो ट्वेंटी फाइव हैं वो वाइट्स। क्लियर है? सो, जो थ्री फोर्थ पॉपुलेशन थी इनको ब्लैक्स के नाम से जाना जाता था। इसके साथ में यहाँ पे थर्ड ग्रुप था लोगों का, सो उसको यहाँ पे मिक्स्ड रेसेस, सो जिनको कलर्ड के नाम से यहाँ पे बुलाया जाता था। कलर्ड मतलब कि जो ब्लैक एंड वाइट, यानी कि आधे गोरे आधे जिनका रंग सांवला होता है, ठीक है। सो उनको यहाँ पे कलर्ड बुलाया जाता है, जैसे इंडियंस लोग हैं, ठीक है। सो ना तो यहाँ ज़्यादा गोरे होते हैं ना ही ज़्यादा काले होते हैं। सो ऐसे लोगों को यहाँ पे कलर्ड बुलाया जाता था। सो ये माइग्रेट हुए थे कहाँ से, इंडिया से, मतलब कि इंडिया टेरिटरी से ये कहाँ पे गए थे, अफ्रीका, ठीक है। सो इनको क्या बोला जाता है, माइग्रेटेड बोला जाता है। सो जो वाइट रूलर्स थे वो जितने भी नॉन वाइट्स लोग थे, ब्लैक या कलर्ड जितने भी थे, उनको अपने से नीचा समझते थे, अपनी छोटी कास्ट का या जाति का समझते थे वो लोग। और जो नॉन वाइट्स लोग थे इनको वोटिंग का अधिकार नहीं दिया गया था गोरे लोगों के द्वारा। अब यहाँ पे जो ब्लैक्स थे, अब उनको वाइट जो एरिया से वहाँ पे रहने की मनाही थी, वो बिल्कुल भी वहाँ पे नहीं रह सकते थे और ना ही वो काम कर सकते थे। हाँ, लेकिन वो काम कर सकते थे, लेकिन उनके लिए इनको परमिशन चाहिए होती थी गोरे लोगों की, तब जाकर ये यहाँ पे काम कर सकते थे। अब इसी के साथ में यहाँ पे जो trains, buses, taxis, hotels, hospitals, school, college, library, cinema hall, theatres, beach, swimming pool, public toilets, ये सभी यहाँ पे जो गोरे लोग थे उनके अलग बनाए गए थे और जो काले लोग थे उनके अलग बनाए गए थे।
अब जो भी ब्लैक लोग इनकी यहाँ पे आ जाता था सो उनको वो क्या कर देते, गोली से उड़ा देते थे, मार देते थे। सो ऐसी यहाँ पे अलग अलग सज़ा दी जाती थी इनके द्वारा। सो ये जो सिस्टम है इसको बोला जाता है सेग्रीगेशन। सो यहाँ पे याद रखना, सेग्रीगेशन अगर पूछे एग्जाम में तो ये सभी आप लोगों ने लिखना है ऊपर वाली लाइन, ठीक है। सो सब कुछ यहाँ पे अलग अलग था, अंग्रेजों का अलग था, जो गोरे लोग थे उनका अलग था, जो काले लोग थे उनका सब कुछ अलग था। सो ये लिखना आप लोगों ने। सो ब्लैक्स एंड वाइट इनके अलग अलग चर्च हुआ करते थे। ब्लैक्स यहाँ पे जो ब्लैक लोग हैं, काले लोग हैं, वो संस्था नहीं बना सकते, एसोसिएशन नहीं बना सकते, ना ही वो प्रोटेस्ट कर सकते थे। <coughs> सॉरी। सो अगर जो भी इनके साथ यहाँ पे ट्रीटमेंट किया जा रहा है सो इनके खिलाफ वो आवाज़ नहीं उठा सकते थे। अगर तो वो आवाज़ उठाएंगे या तो उनको मार दिया जाता था या उनको जेल में भेज दिया जाता था, जैसे नेल्सन मंडेला के द्वारा किया गया था और जो इनके साथ यहाँ पे सेवन अदर लीडर्स थे। सो 1950 में जो ब्लैक कलर्ड थे और जो इंडियंस थे, इन्होंने एकजुट होकर यहाँ पे साथ मिलकर जो अपार्थाइड सिस्टम था इसके खिलाफ लड़ाई लड़ी। सो यहाँ पे एएनसी, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस जो पार्टी थी, इन्होंने स्ट्रगल करा, संघर्ष करा यहाँ पे जो सेग्रीगेशन पॉलिसी, जो नीति इनके द्वारा बनाई गई थी इसके खिलाफ। बहुत सारे जो वर्कर्स थे या कम्युनिस्ट पार्टी के जो लोग थे ये सभी इसमें शामिल हुए थे। सो बहुत सारे जो वाइट्स थे वो भी इनका समर्थन कर रहे थे, वो नहीं चाहते थे यहाँ पे कि जो अपार्थाइड सिस्टम है ये इसको गलत मानते थे, इसलिए वो इनका समर्थन कर रहे थे। और यहाँ पे इन्होंने लीडिंग रोल यहाँ पे प्ले करा, आगे बढ़कर इन्होंने इनका साथ दिया इस संघर्ष में जो प्रोटेस्ट इनके द्वारा किया जा रहा था। बहुत सारी कंट्रीज़ ने यहाँ पे क्रिटिसाइज़ किया, निंदा करी ये जो सिस्टम इनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। लेकिन जो वाइट लोग थे, गवर्नमेंट थी, ये ऐसे ही रूल करते जा रहे थे, यहाँ पे इनको टॉर्चर करते थे और मार देते थे। बहुत सारे ब्लैक या कलर्ड जो लोग थे इनको मारा गया था इनके द्वारा। सो नेक्स्ट यहाँ पे डायग्राम है आपकी बुक में। सो यहाँ पे दिखाया हुआ है सो डेंजर नेटिव्स इंडियन या कलर्ड जो भी हैं, अगर तो वो नाइट के समय में अगर तो वो आते हैं, एंटर करते हैं इनकी टेरिटरी में, तो उनको लापता यहाँ पे करार दे दिया जाएगा। और यहाँ पे जो आर्म्ड यानी कि सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो उनको उसी समय यहाँ पे मार देंगे और जो उनकी लाश है वो जो खतरनाक डॉग्स हैं वो उनको खा जाएंगे। सो ये वार्निंग दी गई थी इनके द्वारा, अलग-अलग जगहों के ऊपर लगाए गए थे जो गोरे लोग थे। सिमिलरली यहाँ पे नेक्स्ट सो स्विमिंग पूल यहाँ पे गोरों के लिए अलग बनाया होता अकॉर्डिंग टू सेक्शन 37। जो भी यहाँ पे काले लोग या कलर्ड <coughs> लोग अगर तो यहाँ पे आते हैं सो उनको यहाँ पे मार दिया जाएगा या जेल में भेज दिया जाएगा। सो ऐसे यहाँ पे इनके द्वारा ये रूल्स बनाए गए थे। <clears throat> सो नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे टूवर्ड्स अ न्यू constitusion, नए constitusion की तरफ इन्होंने कैसे मूव करा। सो, जो प्रोटेस्ट इनके द्वारा चलाए जाते थे, जो संघर्ष इनके द्वारा किया जाता था अपार्थाइड सिस्टम को, यह बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता गया और गवर्नमेंट ने यहाँ पे रियलाइज़ करा कि अब ये ब्लैक्स को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे ज़्यादा लंबे समय तक। सो, जो वाइट रिजाइम थी, जो प्रशासन था, इन्होंने जो इनके द्वारा नीतियाँ चलाई जा रही थी, पॉलिसीज़, उनको बदलाव किए, उनमें कुछ जो डिस्क्रिमिनेटरी लॉज थे उनको कैंसिल कर दिया गया। और यहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी जिनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन भी लगाई गई थी मीडिया के, उनको भी यहाँ पे जो बैन किया हुआ था वो भी हटा दिया गया इनके द्वारा। मतलब कि मीडिया में सिर्फ वही दिखाया जाता था जो वाइट लोग, जो गोरे लोग चाहते थे, वो यहाँ पे कुछ भी सही नहीं दिखा सकते थे, मतलब कि जो भी गलत हो रहा था ब्लैक्स और कलर्ड लोगों के साथ। सो ट्वेंटी इयर्स, 28 इयर्स इम्प्रिजनमेंट के बाद नेल्सन मंडेला को यहाँ पे आज़ाद किया गया जेल से। सो फाइनली जो रात थी 26 अप्रैल 1994, यहाँ पे जो नया नेशनल फ्लैग था साउथ अफ्रीका का, उसको लहराया गया था। सो डेमोक्रेटिक कंट्री एक नई जन्म हुआ था इसका पूरे विश्व में। सो यहाँ पे बहुत ही अच्छी थी, इनके द्वारा बहुत ही अच्छा constitusion तैयार किया गया था। सो यहाँ पे जो ब्लैक लीडर्स थे उन्होंने अनुरोध किया, जो ब्लैक्स लोग थे उन्होंने कहा कि अब इनको माफ़ कर दिया जाए, अब हम जो अफ्रीका है इसको एक नई दिशा में आगे लेके जाएंगे, स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे, जो भी इनके द्वारा बुरा बर्ताव किया गया था उनको क्षमा कर दिया जाए। सो ये ब्लैक लीडर्स के द्वारा कहा गया था। सो इसके साथ यहाँ पे ये भी कहा गया था कि अब नए साउथ अफ्रीका का निर्माण किया जाएगा जिसमें सभी को यहाँ पे इक्वालिटी, सभी को बराबर समझा जाएगा, जितनी भी यहाँ पे जाति है, man, women, democratic values, social justice, human rights, जितने भी यहाँ पे अधिकार दिए जाएंगे सभी को न्याय मिलेगा, सभी को यहाँ पे इक्वली ट्रीट किया जाएगा। सो यहाँ पे वो साथ में इकट्ठे बैठे और इकट्ठे बैठे और साथ में इन्होंने constitusion का निर्माण किया। दो साल तक इन्होंने डिस्कशन किया, डिबेट की constitusion के ऊपर, और यहाँ पे finest constitution of the world सामने आया। बहुत अच्छा संविधान इनके द्वारा बनाया गया था। ये जो संविधान इनके द्वारा बनाया गया था, सो इसमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो राइट्स थे वो नागरिकों के द्वारा यहाँ पे नागरिकों को दिए गए थे। इतने राइट्स तो यहाँ पे किसी भी विश्व में जो कंट्रीज़ है किसी को नहीं दिए गए। सो यहाँ पे एक प्रियम्बल भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा गया। प्रियम्बल क्या होता है कि इंट्रोडक्शन पार्ट होता है constitusion का, संविधान का। सो यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ब्यूटीफुल वे के साथ इनके द्वारा रिप्रेजेंट करा गया था प्रियम्बल को। सो नेक्स्ट मूव करते हैं यहाँ पे। सो नेक्स्ट है why do we need a constitution, हमें constitusion की ज़रूरत क्यों है।
सो साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है साउथ अफ्रीका का, क्यों अभी, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे डिटेल में इसके बारे में स्टोरी देखी थी कि क्या थी। सो, यहाँ पे ये बिल्कुल भी इजी नहीं था गोरे लोगों के ऊपर ट्रस्ट कर पाना। सो इनके मन में भी कहीं ना कहीं डर था। सो जो ब्लैक मेजोरिटी, सो याद रखना है यहाँ पे जो ब्लैक्स लोग थे ये मेजोरिटी में ज़्यादा थे, जो वाइट लोग थे ये मेजोरिटी में कम थे। ये 25% थे और यहाँ पे ये 75% थे। सो जो ब्लैक मेजोरिटी के लोग हैं वो चाहते थे कि यहाँ पे जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स, जो सिद्धांत होने चाहिए लोकतंत्र के, वो जो मेजोरिटी रूल करेगी यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग ही होना चाहिए, इसमें वो बिल्कुल भी कोई समझौता नहीं करेंगे। सो, इनके द्वारा यहाँ पे चाहते थे कि जो सामाजिक और आर्थिक यहाँ पे अधिकार हैं वो भी इन सभी को दिए जाएं। जो वाइट माइनॉरिटीज़ हैं अब वो चिंतित थे। क्यों चिंतित थे? अब वो इसलिए चिंतित थे क्योंकि वो जो उनके विशेष अधिकार थे उनको बचाना चाहते थे और जो उनकी प्रॉपर्टीज़ है जो उन्होंने यहाँ पे धोखाधड़ी या जैसे भी उन्होंने बनाई उसको भी यहाँ पे वो बचाना चाहते थे। सो, बहुत लंबे समय से यहाँ पे जो बातचीत चलती आ रही थी, दो साल इन्होंने जो टाइम लिया था, उसके बाद यहाँ पे बहुत जो दोनों पार्टीज़ हैं वो सहमत हो गई कि वो समझौता करेंगे। वाइट जो लोग थे वो इस सिद्धांत के ऊपर माने कि जो मेजोरिटी रूल के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे गवर्नमेंट बनेगी और यहाँ पे हर पर्सन को एक एक वोट का अधिकार दिया जाएगा। और इसके ऊपर यहाँ पे ये भी एग्रीमेंट हुआ कि यहाँ पे जो कुछ बेसिक अधिकार हैं वो गरीबों को भी दिए जाएंगे, जो पुअर लोग हैं और जो वर्कर्स हैं इनके लिए विशेष अधिकार दिए जाएंगे। सो दोनों पक्ष इनके ऊपर सहमत हो गया। सो यहाँ पे जो मेजोरिटी है, अगर तो जैसे कोई गवर्नमेंट यहाँ पे बनी, ऑब्वियस यहाँ पे जो मेजोरिटी होगी उसी की यहाँ पे गवर्नमेंट बनेगी। अब वो यहाँ पे जो वाइट माइनॉरिटी लोग हैं, जो गोरे लोग हैं, उनसे उनकी जो प्रॉपर्टी है वो नहीं छीनेंगे। सो ऐसा यहाँ पे ये भी संविधान में लिखा गया था। यहाँ पे ये कॉम्प्रोमाइज़ करना आसान नहीं था एक्चुअल में। सो इसलिए यहाँ पे ट्रस्ट बना के रखना बहुत ज़रूरी था। सो ट्रस्ट कैसे बनाया गया, यहाँ पे राइट डाउन किया गया, मतलब कि जो भी यहाँ पे संविधान बनाया गया था या जो भी दोनों पक्षों के द्वारा बातें मानी गई थी उनको यहाँ पे लिखित रूप दिया गया था। सो, जितने भी रूल्स थे, क्या क्या रूल्स थे, how the rulers are to be chosen. So यहाँ पे जो रूलर्स होंगे फ्यूचर में वो कैसे चूज़ किए जाएंगे गवर्नमेंट बनाने के लिए। सेकंड, यहाँ पे जो पावर्स हैं इलेक्टेड गवर्नमेंट, वो कैसे उनके पास पावर्स होंगी और कैसे वो काम करेंगे, ये सभी यहाँ पे लिखित रूप में लिया गया था और सभी ने यहाँ पे साइन किए थे इसके ऊपर। और इसी के साथ में वो जो रूलर्स हैं वो क्या होंगे, यहाँ पे सुप्रीम होंगे, मतलब कि इन्हीं का यहाँ पे जो कानून जो भी इनके द्वारा बनाए जाएंगे उनको सभी के द्वारा मान्य किया जाना चाहिए। सो ये सुप्रीम सबसे ऊपर होंगे जो लोगों के द्वारा यहाँ पे चुन के आएंगे। कोई भी गवर्नमेंट यहाँ पे इनको इग्नोर नहीं कर सकती थी जो भी इनके द्वारा ये लिखा गया था। सो constitusion ही इसको कहा जाता है, जो भी सेट ऑफ बेसिक रूल्स, ये जो रूल्स बनाए गए थे इनके द्वारा, इसी को क्या बोला जाता है, constitusion बोला जाता है। क्लियर है? सो ये आपको पता होना चाहिए। डेफिनेशन एक नंबर में पूछ लेते हैं। So what is constitution? Set of basic rule, that is called constitution. So ये जो संविधान इनके द्वारा निर्माण किया गया था ये सभी के ऊपर अप्लाई होगा, गवर्नमेंट के ऊपर भी, कोई भी संस्था है अगर तो उनके ऊपर, क्लब है किसी भी एरिया में या कोऑपरेटिव सोसाइटी या पॉलिटिकल पार्टी है, सभी के ऊपर यहाँ पे ये अप्लाई होगा। <coughs> सॉरी, सो constitusion यहाँ पे एक सुप्रीम लॉ माना जाएगा। सो यहाँ पे जो constitusion है ये एक रिलेशनशिप बताता है लोगों के बीच में कि लोगों जो यहाँ पे टेरिटरी में रहते हैं, जैसे ये अफ्रीका हो गया, साउथ अफ्रीका, यहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं सो उनके बीच में यहाँ पे रिलेशन बताता है constitusion, और साथ में ये रिलेशन बताता है लोगों के बीच में और सरकार के बीच में। सो constitusion में कुछ बातें थी, क्या थी यहाँ पे? पहली बात थी कि यहाँ पे जो ट्रस्ट है वो यहाँ पे बना के रखना होगा सभी के, जो गोरे लोग हैं या ब्लैक लोग हैं, और इनके बीच में एक कोऑर्डिनेशन भी होना चाहिए, तालमेल बनना चाहिए, वो साथ में इकट्ठे रहेंगे यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट। दूसरा था यहाँ पे ये स्पेसिफाई किया गया था जो कि जो गवर्नमेंट है वो कैसे बनाई जाएगी और उनके जो पावर्स होंगे या उन डिसीजन जो भी उनके द्वारा लेने हैं वो किस तरह के होंगे, ये सभी यहाँ पे स्पष्ट रूप से पहले ही बता दिया गया था और इनको यहाँ पे लिखित रूप भी दिया गया था और उसके ऊपर साइन करवाए गए थे सभी के। थर्ड था यहाँ पे कि जो गवर्नमेंट की पावर्स हैं उनको भी यहाँ पे लिमिट करा जाएगा और यहाँ पे जो अधिकार होंगे लोगों के, सिटीजन्स के जो राइट्स होंगे वो भी उनको दिए जाएंगे, ये स्पष्ट रूप से कहा गया था। यहाँ पे फोर्थ था कि जो एस्पिरेशंस है, लोगों की जो इच्छाएं हैं वो एक अच्छी सोसाइटी निर्माण करने के लिए यहाँ पे एक्सप्रेस किया जाएगा। सो ये फोर्थ यहाँ पे बेसिक बातें थी <coughs> सॉरी, सो जो कही गई थी संविधान में। क्लियर है? सो आई होप आपको यहाँ पे फर्स्ट पार्ट समझ में आया होगा। सो पार्ट नंबर टू में हम इंडियन constitusion के बारे में देखेंगे डिटेल में कि क्या था। सो अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर देना, सो अपने फ्रेंड्स को उनकी भी मदद हो सके, घर बैठे फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग ले सके, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.